इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है आपको बता दे दिली के राजनेतिक अधियारों में बड़ी सियासी चर्चा हो रही है क्या राजेंद्र राठोड को मिल सकती है भजनलाल मंत्री मंदल में जगे राजेंद राठोड के साथ सतीश पुनिया के नाम की भी चचा हो रही है तेज मंत्री बनाये जाने के बाद लड़ सकते हैं चुनाव हरलाल सहारण की जगे चुनाव लड़ सकते हैं राजиля इंद राठोड राठोड हाल में हरलाल सहारण और राज़ेंद राठोड ढिली आय थे सुत्रों के अनुसार राठोड के साथ सहारण भी मिले थे राष्ची नेताउं से क्या बीजेपी ने तरत्वत चाहता है राजेंदर राठोड के अनुभव को मंत्री मंडल में शामिल करना तो ये बड़ी जानकारी इसी बीच सामने आ रही है बड़ी अपडेट आपको बता दे कि दिली के राजेंदर राठोड को भजनलाल मंत्री मंडल में कोई जगे मिल सकती है राजेंदर राठोड के साथ सतीश पूर्णिया के नाम पर भी चर्चा की जा रही है मंत्री बनाए जाने के बाद चुनाव लड़ सकते हैं आपको पता दे कि हरलाल सहारन की जगे शुनाव लड़ सकते हैं राजेंदर राठोड ऐसी चर्चा हो रही है हाल ही में राजेंदर राठोड दिली आये थे और सुत्रों के नुसार राजेंदर राठोड के साथ सहारन भी मिले थे राश्ट्रे नेताओं के साथ तो ऐसी हल चल तेज हो गई है कि जैसे ही राश्टी नेताओं के साथ इनकी मीटिंग हुई है और अब सियासी गलियारू में इस बात की चर्चा है कि क्या मंत्री मंदल में राजेंद राठोड को कोई बड़ी जगे मिल सकती है क्या बीजेपी नेता तु चाहता है राजेंद वो लड़ेंगे तो दिली के राजटी गलियारों में फिलाल इस बात की चर्चा तेज हो गई है तो राजेंद राठोड के साथ सदीश पूर्या के नाम की भी साथ में चर्चा हो रही है और इसी को लेकर अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि हो सकता है मंत्री मंदल में रा आज मंत्री मंदल का विस्तार होना है और आज दौपहर तक मंत्री मंदल विस्तार होगा मंत्रियों को शपत दिलाई जाएगी और आपको वता दे कि शुब नक्षत्र में शुब घड़ी में मंत्रियों को शपत दिलाई जाएगी और इसी बीच चर्चा आ रही है सामने है कि क्या राजेंद राटर को कोई सीट मिल सकती है